देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा पेश किए गए बजट को पूर्व विधानसभा अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर राजीव बिंदल ने बेहतरीन और भारत को विश्व शक्ति बनाने वाला बजट बताया है। पूर्व बीजेपी विधायक डॉक्टर राजीव बिंदल ने कहा कि बजट में हर वर्ग का ध्यान रखा गया है, जिसमें मजदूर, किसान, बागवान और कर्मचारी शामिल हैं। बिंदल ने कहा कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने भारत की सामरिक शक्ति को बढ़ाते हुए विश्व को महाशक्ति बनाने का बजट पेश किया है। उन्होंने कहा कि बजट में कर्मचारी और मध्यवर्गीय लोगों को विशेष तौर पर राहत दी गई है। बजट में जो टैक्स फ्री इनकम की सीमा पाँच लाख थी, उसे बढ़ाकर सात लाख किया है। इसके अलावा दो लाख तक दी जाने वाली रिबेट को भी बढ़ाकर तीन लाख कर दिया गया है, जो कि देश के करोड़ों करदाताओं के लिए बहुत बड़ी राहत है। पूर्व विधायक ने कहा कि बजट में प्रधानमंत्री आवास योजना में छाछठ फीसदी वृद्धि करते हुए इसे अब सत्तर हजार करोड़ रुपए कर दिया है, जो कि केवल गरीबों के आवास पर खर्च किया जाएगा। वहीं देश की महिलाओं और वरिष्ठ नागरिकों को बैंक में जमा पूंजी पर अधिक ब्याज दर देने के भी बजट में प्रावधान किया गया है। इसी के साथ उन्होंने कहा कि भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया की बेहतरीन अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ रही है। कांग्रेस के कार्यकाल में भारत आर्थिक दृष्टि से दसवें स्थान पर था, जबकि वर्तमान में पांचवें स्थान पर पहुंच चुका है।
देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी के मार्गदर्शन में श्रीमती निर्मला सीतारमन भारत की माननीय वित्त मंत्री द्वारा जो बजट प्रस्तुत किया गया है, वह बजट भारत को विश्व की महाशक्ति बनाने वाला बजट दिखाई देता है। भारत के करोड़ों करोड़ों युवाओं की आशाओं के अनुरूप बजट दिखाई देता है। भारत के किसानों, बागवानों, मजदूरों, गरीबों, महिलाओं, बुजुर्गों के हित में दिया गया बजट है। भारत के आधारभूत ढांचा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का बजट ये दिखाई देता है। भारत की सामरिक शक्ति को बढ़ाते हुए विश्व की महाशक्ति बनाने वाला बजट श्रीमती निर्मला सीतारमण जी ने दिया है। एक मिडलमैन, एक कर्मचारी जो सामान्य सी आमदनी प्राप्त करने वाला है, उसको इस बजट के अंदर बहुत बड़ी राहत दी गई है। पांच लाख रुपए तक जो इनकम टैक्स के अंदर छूट थी, उस रिबेट को बढ़ा करके सात लाख रुपए कर दिया गया है। और सात लाख रुपए की रिबेट के साथ जो कंसेशंस थी, वो कंसेशंस दो लाख रुपए से बढ़ा करके तीन लाख रुपया कर दी गई है। इस प्रकार देश के करोड़ों टैक्स पेयर्स को जो अपनी गाढ़ी कमाई के अंदर से भारत के विकास के लिए योगदान देते आए हैं, उनको एक बहुत बड़ी और राहत दी है। जहां और अमृत काल में भारत को आगे बढ़ाने का बजट है, गरीब का बजट, यानी प्रधानमंत्री आवास योजना के बजट के अंदर छियासठ परसेंट का इजाफा करते हुए और इस बजट को लगभग सत्तर हजार करोड़ रुपया किया गया है। सत्तर हजार करोड़ रुपया केवल गरीबों के आवास निर्माण के ऊपर व्यय किया जाएगा। जो और पानी के नलके लगाने के लिए वो बजट का प्रावधान था, वो प्रावधान बढ़ा करके साठ हजार करोड़ से सत्तर हजार करोड़ किया है। ये गरीब का बजट है, किसान का बजट है। युवाओं के लिए नई नई ट्रेनिंग्स, युवाओं के लिए रोजगार सृजन, सैंतालीस लाख युवाओं के लिए अप्रेंटिस की व्यवस्था और जो नए नए और साइंटिफिक इन्वेंशंस आई हैं जिसके अंदर और रोबोटिक्स है और रोबोटिक्स की किस्म की जो नई साइंसेज आई हैं, उन साइंसेज के अंदर ट्रेनिंग देते हुए जॉब्स का प्रावधान करना एक बहुत बड़ा और कीर्तिमान हमारे इस बजट के अंदर दिखाई देता है। महिलाओं के पैसे के ऊपर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दिया गया है और उनको विशिष्ट योजना दी है। जो वरिष्ठ जन है उनकी धनराशि के ऊपर भी रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा मिलेगा, उसका भी प्रावधान किया है। भारत की इकोनॉमी <coughs> दुनिया की सबसे पावरफुल इकोनॉमी की तरफ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, जहां कांग्रेस के रिजीम में हम दुनिया में दसवें स्थान के ऊपर थे आर्थिक दृष्टि से, अब हम पांचवें स्थान पर पहुंचे हैं। और इस बार इस बजट के माध्यम से जो जीडीपी है वो सेवन परसेंट ग्रोथ के हिसाब से उसको रखा गया है। सात परसेंट ग्रोथ विश्व की सबसे बड़ी ग्रोथ है। और आईएमएफ कहता है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड कहता है 6.9 परसेंट भारत की और जीडीपी आने वाली है, जबकि हमारी सरकार ने 7 परसेंट का टारगेट रखा है। यानी ये गरीब का बजट, किसान का बजट, बागवान का बजट, युवा का बजट, बेरोजगार का बजट, इंडस्ट्रियल ग्रोथ का बजट और रोजगार सृजन का बजट, हमारे शक्तिशाली भारत के निर्माण का बजट, एक्सपोर्ट का बजट और युवाओं की स्किल को बढ़ाने का बजट, शिक्षा में सुधार का बजट, स्वास्थ्य के लिए बजट के अंदर इजाफा, हमारे समाज के प्रत्येक वर्ग के लिए एक बेहतरीन बजट श्रीमती निर्मला सीतारमण जी ने प्रस्तुत किया।
News desk, N1Live.